Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Mobile के hotspot को अपने laptop में कैसे connect कराएं। अगर आप Mobile के hotspot से laptop में net चलाना चाहते हैं तो कैसे आप Mobile के hotspot को laptop में connect कर पाएंगे, यही इस video में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, केवल एक मिनट का काम है, आपको छोटी सी सेटिंग करनी है, फिर आपके Mobile ka hotspot आपके laptop में connect हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं क्या करना होगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने Mobile में आ जाना है। Mobile में आने के बाद यहाँ पर आपको hotspot चालू करना है। तो hotspot चालू करने के लिए आपको अपने Mobile की सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग्स में यहाँ पर आपको कनेक्शंस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा Mobile hotspot, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप Mobile hotspot चालू कर सकते हैं, या फिर आप इसको यहाँ से भी चालू कर सकते हैं। आप अपने Mobile में नोटिफिकेशन बार को स्क्रॉल करके नीचे लाइए, यहाँ पर आपको देखिए कहीं ना कहीं Mobile hotspot का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिए। अब देखिए hotspot चालू हो चुका है, लेकिन आपको अपने Mobile का डाटा भी चालू करना है, तभी आपका hotspot काम करेगा और आपके laptop में net चलेगा। ओके, hotspot चालू हो चुका है। अब आपको अपने hotspot का नाम और पासवर्ड देखना है। तो इसके लिए क्या करना है, अपने hotspot पर कुछ सेकंड के लिए उंगली से दबा कर रखिए, फिर आपके सामने इस प्रकार का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपके नेटवर्क का नाम शो हो रहा है और उसका पासवर्ड, तो इसको आप याद रखिए, ये काम आएगा। अब आपको आ जाना अपने laptop में, और laptop में यहाँ पर आप देखिए कोने में आपको एक ब्राउज़र का आइकन दिखेगा। यहाँ पर मैं इसको पहले हटा देता हूँ। अगर यहाँ पर आपको ब्राउज़र का आइकन नहीं दिख रहा है तो आपको छोटा सा एरो दिखेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको ब्राउज़र का आइकन दिख जाएगा। इसको लाइए और टास्क बार में ऐसे छोड़ दीजिए। तो आपको इस ब्राउज़र पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको वाईफाई का ऑप्शन दिखेगा, आपको वाईफाई वाले ऑप्शन को इनेबल करना है। अब यहाँ पर सारे नेटवर्क्स के लिस्ट आ जाएंगे, जितना भी नेटवर्क अवेलेबल होगा आसपास वो सब आ जाएगा। फिर यहाँ पर आप देखिए आपको आपके Mobile का नाम दिखेगा, जो भी आपके hotspot का नाम है। तो जो भी आपके hotspot का नाम है उस पर आप क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कनेक्ट ऑटोमेटिकली, आप चाहें तो इसको टिक रख सकते हैं ताकि दोबारा जब भी आप इसको connect करें तो आपसे पासवर्ड वगैरह नहीं मांगेगा। ओके, फिर यहाँ आपको कनेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको पहले पासवर्ड डालना होगा। तो पासवर्ड मैंने आपको बताया था, यहाँ पर आप देखिए आपके Mobile में पासवर्ड दिख रहा होगा hotspot का, तो इस पासवर्ड को आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। तो मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ आपको यस कर देना है। अब आपको थोड़ा सा वेट करना है, फिर आप देखेंगे कि आपका hotspot यहाँ पर connect हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे Mobile का hotspot connect हो चुका है सक्सेसफुली और यहाँ पर वाईफाई भी चालू हो चुका है। तो अब आप यहाँ पर आसानी से net चला सकते हैं। चलिए मैं अपना ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं आपको कुछ भी सर्च करके दिखा देता हूँ।
यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ पी डी एफ ट्वेंटी फोर। ये देखिए कुछ भी आप सर्च कर लीजिए। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे मेरा जो मोबाइल का नेट है वो आराम से मेरे Laptop में चल रहा है, क्योंकि मैंने अपने मोबाइल के hotspot को Laptop में कनेक्ट करा दिया है। अगर आपको hotspot को बंद करना है तो अपने मोबाइल में hotspot को ऑफ कर दीजिए। यहाँ पर मोबाइल में आइए, नोटिफिकेशन बार को स्क्रॉल कीजिए, hotspot को बंद कर दीजिए और मोबाइल डेटा को बंद कर दीजिए। और यहाँ से आपको Laptop में वाईफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आप डिस्कनेक्ट कर दीजिए, फिर आपका hotspot डिस्कनेक्ट भी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपने मोबाइल के hotspot को अपने Laptop में connect करा सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।